Welcome to my YouTube channel dear viewers. आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे सोर्स के बारे में बताऊंगा जहां से आप कोई भी एसे, कोई भी पैराग्राफ, कोई भी टॉपिक, कोई भी क्वेश्चन बहुत आसानी से और जल्द निकाल सकते हो। जनरली आप गूगल पे जाते हो, बाकी जगहों पे जाते हो, वहाँ से आपको टू द पॉइंट और अच्छा टॉपिक नहीं मिलता है। आप क्या करोगे, सबसे पहले आप क्रोम ब्राउज़र में जाओगे, वहाँ जाके आप लिखोगे ChatGPT डॉट कॉम। ये एक open artificial intelligence chat bot है। वहाँ पे जब आप जाओगे, आपको ऑलरेडी इसके बारे में पता भी होगी बहुत सारे स्टूडेंट्स को। वहाँ पे जब आप जाओगे तो सबसे पहले आपको वहाँ वो मांगेगा कि एक अकाउंट क्रिएट कीजिए या आप लॉगिन कीजिए। तो लॉगिन करके, तो अगर आप लॉगिन नहीं है, आपने अकाउंट नहीं खोला है, आप वहाँ अकाउंट खोल सकते हो। अगर आपको ये भी जानना है कि कैसे अकाउंट खोलते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में फिर बता देंगे, तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। जब आप गए तो यहाँ पे जैसे आप किसी के साथ व्हाट्सएप चैट करते हो, यहाँ पे भी बिल्कुल वैसे ही व्हाट्सएप चैट ही जैसे करना है। तो आपको कोई ऐसे चाहिए, फॉर एग्जांपल आपको चाहिए राइट एन एसे, आप लिखो आपको ऐसे चाहिए यूजेस ऑफ मोबाइल फ़ोन, ठीक है, write an essay on uses of mobile phones. आपको इस पे ऐसे चाहिए, आपने यहाँ पे लिखा और यहाँ एंटर कर दिया, आपने चैट किया इसके साथ, जैसे आप किसी के साथ चैट करते हो, अभी चैट कर रहे हो, अब आपको यहाँ पे ऐसे आपके लिए ओपन एआई जो है, ChatGPT जो है आपके लिए ऐसे लिख रहा है, ठीक है। चलिए आपके लिए ऐसे जो है वो तैयार हो गया। अब जनरली होता क्या है, आप कहते हो नहीं ये जो ऐसे यहाँ पे इसे लिखा ये लेंथी हो गया, मुझे पॉइंट्स में यही ऐसे चाहिए, ये लेंथी हो गया, मुझे पॉइंट्स में चाहिए और फिर मैं उन पॉइंट्स को खुद एक्सप्लेन कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। अब इसको क्या करेंगे हम, इसी ऐसे को हम इसे बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे कि राइट इट इन पॉइंट्स, यही ऐसे मुझे पॉइंट्स में लिख के दो। आपने एंटर किया तो अब यही पॉइंट्स में ऐसे, ये पॉइंट ऐसे जो है पॉइंट्स में आपको मिलेगा टू द पॉइंट। तो यहाँ पे पॉइंट्स में लिखा गया, ठीक है, यही ऐसे यहाँ पॉइंट्स में लिखा गया। अब आपको चाहिए मजमून उर्दू में, आप कहोगे यहाँ तो इंग्लिश में हमें मिला, इंग्लिश में मजमून मिला, इंग्लिश में ऐसे मिला। अगर आपको उर्दू में चाहिए यही ऐसे, आप क्या करोगे, आप यहाँ पे जाओगे, आप कॉपी करोगे, इस ऐसे को आप कॉपी करोगे, यही ऐसे हमें उर्दू में चाहिए, तो आप क्या करोगे, इसे कॉपी करोगे जितना आपको चाहिए उतना कॉपी करेंगे। कॉपी करके हम कहाँ जाएंगे? हम जाएंगे फिर से सर्च इंजन में। हम क्या लिखेंगे? गूगल ट्रांसलेट। क्या लिखेंगे? Google translate English to Urdu. अगर उर्दू में चाहिए, अगर हिंदी में चाहिए लिखोगे Google translate English to Hindi. जिस भी भाषा में आपको चाहिए आप उस भाषा में इसको ट्रांसलेट कर सकते हो। हमने किया translate from English to Urdu. आप इंग्लिश टू हिंदी भी कर सकते हो, English to any other language भी कर सकते हो। तो जब हमने ये किया, नेटवर्क थोड़ा स्लो है। जब आपने Google translate from English to Urdu किया तो आप क्या करोगे, यहाँ पे आप एंटर टेक्स्ट, जो आपने टेक्स्ट वहाँ कॉपी किया था उसको आप यहाँ पेस्ट करोगे। तो यहाँ पे हमने जब पेस्ट किया, एंटर करके हमें क्या मिलेगा, it is taking time. जब आपने पेस्ट किया यहाँ इंग्लिश में, तो इंग्लिश में पेस्ट करके आप नीचे जाओगे, यहाँ आपको यही जो ऐसे है उर्दू में मिल गया, मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल। तो मैंने यहाँ पे सर्च किया था, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन हमारी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बन चुके हैं। वो मवासलात से लेकर तफरी और तालीम तक मुख्तलिफ़ मकासद के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो कोई भी ऐसे जो आपने इंग्लिश में लिखा था उसको आप उर्दू में ट्रांसलेट यहाँ कर सकते हो। इस तरह आप CHATGPT पे जो भी आपको टॉपिक चाहिए आप आसानी से वहाँ से निकाल सकते हो। कोई क्वेश्चन चाहिए आपको, किसी और टॉपिक पे इंफॉर्मेशन चाहिए, जैसे हम लिखेंगे आप abuses, write an essay on, write an essay on demerits of democracy. चलो डेमोक्रेसी वहाँ से आ गया। तो ये कोई भी ऐसे आपको चाहिए, कोई भी टॉपिक आपको चाहिए, बिल्कुल आसानी से आपको यहाँ मिल सकता है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप भी इस CHATGPT को इस्तेमाल करो कि जहाँ तक ज़रूरत हो। तो यहाँ पे इसने डीमेरिट्स ऑफ डेमोक्रेसी पे भी एक एसे जो है वो बना के दिया। अगर आपको लगता है ये लेंथी है तो आप क्या पूछोगे इसे, आप पूछोगे इसे राइट it in points. आपने पॉइंट्स में इसे पूछा। अब यही ऐसे आपको पॉइंट्स में मिलेगा, टू the point मिलेगा, टेंशन के बगैर। ज़्यादा मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आप CHATGPT पे कोई भी अपना ऐसे होमवर्क बाकी चीज़ें जो है कंप्लीट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप बोर हो गए तो आप इससे चैट भी कर सकते हो। Hi, how are you.
तो आप इससे चैट भी कर सकते हो, बाकी चीज़ें भी कर सकते हो, बट यहाँ पे आप एजुकेशनल पर्पज़ के लिए इसको बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आपको अकाउंट चाहिए कैसे खोलते हैं, इस पे अकाउंट कैसे ओपन करते हैं, वो भी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे अगर आपको चाहिए तो। Thanks for watching this video again.